पत्थर से उगे हुए फूल। एक बार की बात है कि एक राज्य का राजा जो बहुत अच्छा था, उसने कभी भी अपने पर घमंड नहीं किया। अपना राजपाट बिल्कुल अच्छी तरह से चला रहा था। राजा की उम्र भी ज़्यादा हो गई थी। राजा ने सोचा कि क्यों ना अपने राज्य का कोई ईमानदार व बुद्धिमान व्यक्ति को उत्तराधिकारी बनाया जाए, जो मेरे मरने के बाद राज्य की देखभाल अच्छी तरह से कर सके। राजा ने राज्य का उत्तराधिकारी किसी नवयुवक शिशु को बनाने की योजना बनाई। राजा ने किसी ईमानदार व बुद्धिमान किशोर की खोजना शुरू किया, मगर कोई नहीं मिला। राजा ने एक और योजना बनाई। राजा ने अपने राज्य के कुछ लोगों को बुलाया और उन्हें कुछ अलग अलग तरह के फूलों के पौधों के बीजों को सभी को थोड़ा थोड़ा बांट दिया और बोला कि आपके पास दो महीने का समय है, जो व्यक्ति इन बीजों से अच्छे फूल उगा कर लाएगा उसे ही राज्य का राजा बना दिया जाएगा। सभी थोड़े थोड़े बीज लेकर अपने घर चले गए। सभी ने मेहनत की, रोज़ पानी देना, खाद देना, समय बीतता गया। आखिर वो समय आ गया जब राजा ने सभी को अपने फूल देख दिखाने को बुलाया। सभी अपने फूल लेकर दरबार में आ गए। सब बारी बारी से अपने फूलों के गमले दिखाने लगे। सभी के अच्छे फूल थे। राजा ने सभी की तारीफ़ की। आखिर में बस एक बच्चा बच गया जिसने अपना खाली गमला अपने हाथों में ले रखा था। बच्चा बड़ा उदास था, लेकिन अस्वस्थ भी था कि उसने मेहनत तो बहुत की है, अगर कुछ नहीं हुआ तो वो क्या कर सकता है। सभी लोग उस बच्चे पर हंसने लगे, उसका मजाक उड़ाने लगे। वह बच्चा राजा के पास गया, अपना खाली गमला दिखाया। राजा ने जैसे ही खाली गमला देखा, राजा की अपने राज्य के उत्तराधिकारी की तलाश पूरी हो गई। राजा ने उस बच्चे को अपने पास बुलाया और पूछा कि आपके गमले में फूल के पौधे क्यों नहीं उगे? बच्चे ने जवाब दिया कि मैंने मेहनत तो बहुत की, लेकिन कोई भी फूल का पौधा नहीं उगा पाया, शायद मेरी मेहनत कुछ कम रह गई हो। राजा ने उस बच्चे से कहा, आपने बहुत अच्छी वे ईमानदारी भरी मेहनत की है जो ये सभी लोग नहीं कर सके। ये सभी लोग बेईमान लोग हैं, क्योंकि मैंने जो बीज दिए थे वो सभी पत्थर के बने बीज थे। अब भला पत्थर के बीजों से कोई फूल उगा सकता है? सभी लोग एकदम चुप हो गए और अपने किए पर शर्मिंदा होने लगे। राजा ने बच्चे के ईमानदार व धैर्य के लिए उसे अपने राज्य का अगला राजकुमार बना दिया।
शिक्षा, हमें अपनी पूरी लगन व ईमानदारी से अपना काम करना चाहिए, उसके प्रतिफल की हमें चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जैसे आपने मेहनत की है वैसे आपको उसका फल ज़रूर मिलेगा। अगर आपको हमारी ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।